नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नए फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं भारत के ग्लोबल internet रैंकिंग के बारे में बताऊंगा। हर महीने स्पीड टेस्ट का ग्लोबल लीडर Ookla की तरफ से इस रैंकिंग को किया जाता है और पिछले कुछ महीनों से भारत का कंडीशन काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव्ड हुआ है। जब से भारत के अंदर 5G service launch हुआ है मेनली अक्टूबर 2022 से, तब से internet Speed के मामले में भारत काफ़ी आगे यहाँ पर आ चुका है। तो इस वीडियो के अंदर मैं Ookla की तरफ से मई महीने का जो रिपोर्ट है उसे यहाँ पर पब्लिश किया गया है, जिसके बारे में पूरा डिटेल्स मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आशा करते हैं वीडियो जो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। दोस्तों अगर मैं Ookla की बात करता हूं तो कभी ना कभी आप खुद ने Ookla के स्पीड टेस्टिंग सर्विस को यूज़ किए होंगे। नॉर्मली internet पर जब भी आप स्पीड टेस्ट लिखकर सर्च करेंगे तो पहला ऑप्शन आपको Ookla की तरफ से निकल के आएंगे और दुनिया के 140 देश के अंदर Ookla अपने ऑपरेशंस को चलाते हैं और हर महीने एक रिपोर्ट पब्लिश करते हैं जहां पर एक देश का वो मीडियन स्पीड यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं। ऐसा नहीं है कि एक देश के अंदर जो भी टेलीकॉम कंपनी ऑपरेट करते हैं अलग-अलग टेलीकॉम कंपनी को इंडिविजुअली एनालिसिस करते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हर एक टेलीकॉम कंपनी मिलकर जो भी internet Speed वो प्रोवाइड करते हैं उसका एक एवरेज वो निकालते हैं और उसके बाद जो है ये रिपोर्ट को पब्लिश किया जाता है। तो Ookla की तरफ से भारत के अंदर जो यहाँ पर टेस्ट को किया गया है हर महीने करते हैं, तो मई महीने के अंदर ये जो टेस्ट उनकी तरफ से किया गया है इस टेस्ट के अंदर काफ़ी अच्छे खासे इंप्रूवमेंट यहाँ पर देखने के लिए मिला है। अगर मैं April महीने मतलब पिछले महीने की बात करता हूँ तो ऑन एन एवरेज भारत के अंदर मोबाइल internet के अंदर स्पीड 36.78 Mbps का आ रहा था, लेकिन मई महीने के अंदर ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुआ है और इंप्रूव होकर हो चुका है 39.94 Mbps, मतलब ऑलमोस्ट 40 Mbps का internet Speed जो है वो मई महीने के अंदर यहाँ पर दर्ज किया गया है और इससे जो ग्लोबल पोजीशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुआ है। April महीने के अंदर भारत का ग्लोबल पोजीशन था 59th, मतलब दुनिया के अंदर जितने भी कंट्री है जहाँ पर internet चलते हैं 59th position पर पिछले महीने तक भारत आते थे, लेकिन मई महीने का जो रिपोर्ट है इस महीने के अंदर इन भारत के अंदर internet रैंकिंग जो है वो 56th हो चुका है, तो तीन पोजीशन ऊपर आ चुका है भारत। अगर मैं मोबाइल Internet Speed की बात करता हूँ, मोबाइल Internet Speed के मामले में सबसे बढ़िया स्पीड यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं दुबई। जी हाँ दोस्तों, दुबई अभी भी नंबर वन पोजीशन पर है और मॉरिशस जो है वो सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट दिखा है, 11 पोजीशन ऊपर आया है मॉरिशस देश, लेकिन दुबई जो है वो सबसे बढ़िया स्पीड यहाँ पर internet के मामले में, मोबाइल internet के मामले में यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है। इसके बाद अगर मैं फिक्स लाइन ब्रॉडबैंड की बात करता हूँ, मतलब जो नॉर्मल ब्रॉडबैंड सर्विस है, तो यहाँ पर भी एक अच्छा खासा इंप्रूवमेंट हमें देखने के लिए मिला है। April महीने के अंदर ब्रॉडबैंड के ऊपर ओवरऑल एवरेज स्पीड था 51.12 Mbps, जो मई महीने के अंदर बढ़कर हो चुका है 52.52 Mbps। तो यहाँ पर अच्छे खासे इंप्रूवमेंट ब्रॉडबैंड के ऊपर भी हमें देखने के लिए मिला है और इससे ब्रॉडबैंड मार्केट के अंदर जो ग्लोबल पोजीशन है वो भी थोड़ा सा ऊपर आया है भारत। April महीने के अंदर भारत का पोजीशन 84 था, लेकिन मई महीने के अंदर ये एक पोजीशन ऊपर आकर 83 हो चुका है और दुनिया के अंदर सबसे बढ़िया जो ब्रॉडबैंड प्रोवाइड करते हैं वो करते हैं सिंगापुर, और कंसिस्टेंटली पिछले कुछ सालों से सिंगापुर नंबर वन पोजीशन को पकड़ के रखा हुआ है।
तो भारत के अंदर जो मोबाइल internet Speed है इसे इंप्रूव होने के लिए मेन जो कारण है वो है जियो और एयरटेल। ये दोनों कंपनी जब से अपने 5G services को लॉन्च किया है तब से ये दोनों कंपनी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव यहाँ पर कर रहा है। रिलायंस जो आपको पता है पूरे तरीके से स्टैंडअलोन आर्किटेक्चर के ऊपर अपने 5G services को लॉन्च किया है, जो दुनिया के अंदर सबसे फास्टेस्ट 5G launch यहाँ पर रिलायंस जो कर रहा है। अपने 5G equipments के ऊपर और भी ज़्यादा अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट यहाँ पर जियो की तरफ से किया जा रहा है और मेनली 700 मेगाहर्ट्ज वाला बैंड, उसी के साथ 3.3 गीगाहर्ट्ज वाला बैंड, मतलब जो मेनली सी बैंड है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहा है, जिसकी वजह से आपको स्पीड काफ़ी सुपीरियर मिल रहा है। जहाँ पर एयरटेल अपने 5G services को तो लॉन्च कर रहा है, लेकिन वहाँ पर एयरटेल अपने एनएसए सर्विसेज को दे रहा है, जहाँ पर 2100 मेगाहर्ट्ज, 2300, 2500 मेगाहर्ट्ज वाला यूनिट को यूज़ किया जा रहा है, जहाँ पर वो सारे 4G spectrum है और उसी स्पेक्ट्रम को रिफ्रेम करके वो मेनली 5G का सर्विस यहाँ पर प्रोवाइड करे, जो स्पीड वाइज उतना खराब बिल्कुल भी नहीं है। आने वाले टाइम के अंदर एयरटेल डेफिनेटली अपने 5G से को तो लॉन्च करेंगे ही, लेकिन वोडाफोन आइडिया और बीएसएनएल कंपनी अभी तक अपने 5G services को लॉन्च नहीं किया। अगर ये दो कंपनी भी कर देते 5G services को लॉन्च, तो ये जो रैंकिंग है, ये जो डेटा है, ये और भी ज़्यादा इंप्रूव होते भारत के लिए। अभी देखते हैं आने वाले टाइम के अंदर किस तरीके का परफॉर्मेंस करते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि अक्टूबर महीने से कंटिन्यूअसली भारत जो है, अक्टूबर महीने से पहले भारत का पोजीशन 120 था, तो उससे ऊपर आते आते आज के डेट के अंदर 56 पोजीशन काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुआ है और आने वाले टाइम के अंदर और ज़्यादा इंप्रूव होंगे। तो यही सारा अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे उससे मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।